हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम डिस्कस कर रहे हैं फिजिकल केमिस्ट्री का एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही एक अच्छा चैप्टर thermodynamics. अच्छा चैप्टर इसलिए क्योंकि इसमें कॉन्सेप्ट बहुत सारे हैं और कॉन्सेप्ट जो है यही हमारे इस चैप्टर के जो है वो की पॉइंट्स रहेंगे। न्यूमेरिकल वाला चैप्टर है, थ्योरेटिकल पोर्शन भी है इसमें। चलिए स्टार्ट करते हैं thermodynamics. जैसे नाम से पता चल रहा है अपने को, थर्मो मतलब हीट और डायनेमिक्स, डायनेमिक्स, डायनेमिक्स मतलब मूवमेंट, यानी कोई भी सिस्टम, कोई भी सिस्टम में जब कोई थर्मो, थर्मोकेमिकल चेंज होता है और उसमें हीट का इन्वॉल्वमेंट, वर्क का इन्वॉल्वमेंट आ जाता है, तो इसी को हम देख लेते हैं thermodynamics के अंदर। चलिए देखें क्या है thermodynamics. तो स्टार्ट कर रहे हैं हम इसकी डेफिनेशन के साथ। बहुत इजी सी डेफिनेशन है, study of heat and work, interaction between system and surrounding. तो सिस्टम और सराउंडिंग, इनके इन बिटवीन जो भी जो स्टडी और स्टडी होगा हीट और वर्क के लिए, जहां हीट होगी वहां वर्क होगा, या ये कहें वर्क और हीट कोरिलेट रहेंगे, और इसी स्टडी को हम कह देंगे thermodynamics. इसके बाद नेक्स्ट इसमें कहा गया है it is a macroscopic science, यानी कि ये एक, एक कहें मैक्रोस्कोपिक का मतलब जिसमें बहुत एरिया इन्वॉल्व होता हो। इसके बाद नेक्स्ट है thermodynamic laws are experimentally verified, यानी इसमें जो भी लॉज लग, लगेंगे, आगे हम देखेंगे फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ, ये जो भी लॉज होंगे वो वेरीफाइड लॉज हैं, यानी प्रैक्टिकली वेरीफाइड हैं, हमें डेली लाइफ में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट इसके बाद में देखें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिसको हमें यूज करना है इस चैप्टर में आगे जाकर। कौन कौन सी टर्म है वो? सबसे पहला है सिस्टम। तो सिस्टम, सिस्टम वो होता है जिसकी हमें स्टडी करनी होती है, ठीक है ना। जैसे हमने कहा है एक मैक्रोस्कोपिक प्रोसेस है ये, उस मैक्रोस्कोपिक का वो पार्ट जिस पर हमें स्टडी करनी है हीट और वर्क की, उस पार्ट को हम कह देंगे system, a portion of universe under investigation. Next इसके बाद में सराउंडिंग, यानी जो जितना पार्ट हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, यानी जो सिस्टम है उसके अलावा यूनिवर्स का रिमेनिंग जो भी पार्ट है वो सारा का सारा क्या है, surrounding. Anything apart from system, surrounding. एक एग्जांपल देखें, जैसे हम चाय बना रहे हैं, चाय बना रहे हैं एक भगोने के अंदर, पतीले में चाय बना रहे हैं, तो वो जो भगोना है, वो जो पतीला है, वो तो हो गया सिस्टम, और उसके सराउंडिंग में जो भी पार्ट है, चाहे वो किचन का एरिया हो, घर का एरिया हो, कुछ भी हो, वो सारा हो गया सराउंडिंग। नेक्स्ट है बाउंड्री।
बाउंड्री रियल और हाइपोथेटिकल लाइन और surface between system and surrounding. तो जैसे हम बात कर रहे थे पतीले की, या जो हम भगोने में चाय बना रहे थे, जो चाय अंदर बन रही है वो तो है सिस्टम, बाहर जो किचन वगैरह है वो है सराउंडिंग, और वो जो जो वो भगोना है उसकी जो वॉल्स हैं वो हैं बाउंड्रीज। अब ये बाउंड्रीज कौन कौन सी हो सकती हैं? वॉल हो सकती है, वॉल मतलब ए रियल बाउंड्री जिसमें जो मटेरियल है वो एक्सचेंज नहीं हो पाए, रियल बाउंड्री, या हमें जो नजर आती है। Rigid boundary, immovable wall, immovable wall यानी कि जो मूव नहीं कर सकते हो। नॉन रिजिड मूवेबल, मूवेबल का मतलब क्या है? जैसे हम बात करें बैलून की, बैलून में जब हम हवा भरते हैं, जब एयर उसमें पास करते हैं, तो बैलून धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे उसको वो फैलता है, ठीक है ना, एक्सपेंशन होता है बैलून का। तो वो जो वॉल्स है वो बढ़ती जा रही है, फ्लेक्सिबल वॉल है, वो है movable. Adiabatic wall, insulated wall. Adiabatic का मतलब होता है इंसुलेटेड का, यानी कि जो इंटरनल जो भी चेंज हो रहा है वो बाहर अपने को, या ये कहें कि एक ऐसी सरफेस जो हीट के ट्रांसफर को रोके, जो हीट को ट्रांसफर नहीं होने दे, adiabatic. Diathermic wall, non insulated wall, यानी एक ऐसी वॉल हो जो जो हीट है वो उसमें ट्रांसफर हो जाए। जैसे हम अभी बात कर रहे थे, वापस चाय बनाने पर आते हैं, तो जो भगोना होता है उसकी वॉल जो होती है वो हीट हो जाती है, अगर हम उसको टच करके देखें तो बहुत गर्म मिलेगी अपने को, यानी वो जो है वो डाय इंसुले डायथर्मिक वॉल है। नेक्स्ट देखें, इसके बाद में कुछ और टर्म्स हैं, जैसे स्टेट वेरिएबल। दो वेरिएबल होते हैं, state variable, path variable. State variable वो होते हैं जो केवल कंडीशन स्टेट पर डिपेंड करें, फाइनल और इनिशियल स्टेट के ऊपर, ठीक है ना, कि जहां से हम स्टडी करना शुरू किया, जहां हमने स्टडी करना बंद किया, उसके बीच की जो स्टेट है उसी के ऊपर डिपेंड करें, उसी कंडीशन पर, यानी जो पाथ पर डिपेंड नहीं करें, फाइनल और इनिशियल कंडीशन पर डिपेंड करें बस। Variable which define state of system, तो ऐसे वेरिएबल जो उस सिस्टम की स्टेट को डिफाइन करते हैं एट किसी भी टाइम पर। स्टेट ऑफ सिस्टम क्या होता है? एक condition defined by fixed value of state variables, fixed value of state variable. तो स्टेट वेरिएबल की जो फिक्स वैल्यू है वो स्टेट ऑफ सिस्टम को रिप्रेजेंट करती है। नेक्स्ट है स्टेट ऑफ थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम। अब इक्विलिब्रियम क्या होता है? इक्विलिब्रियम में क्या होता है, हम ये देखते हैं कि जो चेंजेस हो रहे होते हैं वो रुक जाते हैं, स्टॉप हो जाते हैं। हालांकि प्रोसेस चलता रहता है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि जो चेंजेस हो रहे थे वो रुक गए। चेंजेस नहीं होते हैं बस। क्या चेंज नहीं होते? एक condition in which State variables do not vary with time, यानी टाइम के अकॉर्डिंग वो चेंज नहीं हो रहे स्टेट वेरिएबल्स। देखें क्या है स्टेट वेरिएबल। तो स्टेट वेरिएबल को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है, extensive, extensive state variable and intensive state variable. Extensive, intensive. Extensive का मतलब होता है कि जो क्वांटिटी पर डिपेंड करे, अमाउंट पर डिपेंड करे। जैसे यहां पर हमने कहा स्टेट वेरिएबल जो होते हैं एक्सटेंसिव, वो वैल्यू डिपेंड करती है उनकी सिस्टम की साइज पर। जैसे, जैसे मास, मास जितना ज्यादा होगा, अमाउंट जितनी ज्यादा होगी, मास उतना ज्यादा होगा, वॉल्यूम, चार्ज, मोल एटसेट्रा, ये सारे के सारे क्या है, एक्सटेंसिव। नेक्स्ट है इंटेंसिव स्टेट वेरिएबल। इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं, इंटेंसिव जो होते हैं वो अमाउंट से इंडिपेंडेंट होते हैं, कितना अमाउंट ले रखा है उस पर डिपेंड नहीं करेंगे। तो ऐसा भी कह सकते हैं इंटेंसिव इंडिपेंडेंट। तो अगर हमें एक इंडिपेंडेंट वाला याद रह जाएगा तो एक्सटेंसिव को हम इजीली याद रख लेंगे। तो इंटेंसिव में हमने कहा independent from size of system, या ये कहे अमाउंट, या ये कहे क्वांटिटी। जैसे एग्जाम्पल देखें, इसके जो एग्जाम्पल हैं वो है कंसंट्रेशन। अगर हम कहें वन, वन एम सॉल्यूशन, यानी जिसकी मोलरिटी अगर वन है तो उसका हंड्रेड एम एल होगा तो भी मोलरिटी वन होगी, टू हंड्रेड एम एल की भी मोलरिटी वन होगी, यानी कंसंट्रेशन। डेंसिटी, हम कहते हैं वाटर की डेंसिटी वन है तो वाटर चाहे कितना भी क्वांटिटी में हो डेंसिटी उसकी वन ही रहेगी। नेक्स्ट इसके बाद टेम्परेचर, अगर हम कहें कि टेम्परेचर जो है बॉइलिंग पॉइंट वाटर का जो है बॉइलिंग पॉइंट ये हंड्रेड डिग्री है तो वो हंड्रेड डिग्री रहेगा चाहे हम कितनी भी अमाउंट ले लें। तो ये सब है इंटेंसिव प्रॉपर्टीज। इसके अलावा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वगैरह जो आते हैं फिजिक्स में वो भी uh, इसी में आएंगे। पाथ वेरिएबल यानी जो पाथ पर डिपेंड करे, जिस जिस वे से जिस उस पाथ से कोई प्रोसेस हो रहा है उस पूरे पाथ पे डिपेंड करें। इनको फाइनल और इनिशियल कंडीशन से मतलब नहीं होता, पूरे पाथ से मतलब होता है। तो यहां पर उसके एग्जाम्पल हैं जैसे हीट। हीट है mode of energy transfer between system and surrounding due to temperature difference. तो टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जो हीट ट्रांसफर होती है वो पाथ पर डिपेंड करती है, पाथ पर डिपेंड करेंगे। नेक्स्ट है वर्क। वर्क भी एक एनर्जी का ही एक सोर्स है, एनर्जी का एक फॉर्म है, ठीक है ना। तो mode of energy transfer between system and surrounding due to difference, difference in generalised force, यानी ये नेट फोर्स पर डिपेंड करने वाला है। तो वर्क तो फोर्स पे डिपेंड करेगा और हीट किस पर डिपेंड करेगी, सिस्टम और सराउंडिंग में जो एनर्जी ट्रांसफर हो रहा है इस पर।
इसके बाद <clears throat> जैसा हमने कहा कुछ लॉज हम देखेंगे इसके अंदर, तो इसके जो मेन है वो टू लॉज हैं। मेन जो इसके लॉज हैं दोनों को एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम देख रहे हैं फर्स्ट लॉ, और फर्स्ट लॉ जो है energy of universe is conserved, यानी फर्स्ट लॉ एक तरह से एनर्जी कंजर्वेशन लॉ आ गया कि एनर्जी जो कंजर्व रहती है कि एक इसको एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, neither created nor be destroyed. तो यहां पर हम कह सकते हैं इंटरनल एनर्जी, इसमें एक वर्ड आएगा बाद में internal energy. Internal energy of a system is state function, state function prime initial और फाइनल स्टेट पर ही डिपेंड करेगा बस ये जो इंटरनल एनर्जी है। और ये जो इंटरनल एनर्जी में चेंजेस है इसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, यही है फर्स्ट लॉ कि डेल्टा यू यानी in change in internal energy equals to Q plus W यानी हीट प्लस वर्क, ये है फर्स्ट लॉ। अब ये डेल्टा यू क्या है? Increase in internal energy of system, और क्यू है heat absorbed by system, heat absorbed by system, और डब्ल्यू क्या है? Work on system. अगर यही ये हीट इस एब्जॉर्ब हो रही है या वर्क हो रहा है तो, तो ये प्लस में आ जाएंगे, और अगर इसका उल्टा हो जाएगा इसी फॉर्मूले में, अगर हम कहें हीट रिलीज बाय सिस्टम तो माइनस क्यू हो जाएगा, और ऐसे वर्क डन बाय सिस्टम तो यहां भी माइनस। यानी ये जो सिंबल है, ये जो सॉरी इसमें साइन जो प्लस माइनस का, ये डिपेंड करता है कि सिस्टम पर वर्क हो रहा है कि वर्क से वर्क जो है वो सिस्टम कर रहा है, ठीक है ना। ऐसे समझें जैसे हमारे ऊपर कोई वर्क हो रहा है, हमारे ऊपर कोई वर्क हो रहा है तो ये पॉजिटिव है, लेकिन हम कोई वर्क कर रहे हैं वो नेगेटिव है साइन में। तो यहां पर इसी तरह से दोनों साइन Q plus ये Q and W वाले हो जाएंगे। अब अगर हम साइक्लिक प्रोसेस की बात करें तो जो साइक्लिक प्रोसेस, जैसा हमने कहा स्टेट फंक्शन है, स्टेट फंक्शन साइक्लिक प्रोसेस में क्या होता है, जहां इनिशियल स्टेट होती है वहीं साइक्लिक फॉर्म में घूम फिर कर वहीं पर आ जाते हैं, यानी स्टेट में चेंज नहीं हुआ। तो यहां एक साइक्लिक प्रोसेस में जो डेल्टा यू है साइक्लिक के लिए वो जीरो हो जाता है इंटरनल एनर्जी में change. If a cyclic process involve n steps, बहुत सारी स्टेप्स हो रही हैं उसमें, with heat absorbed and work done on system, अगर हीट एब्जॉर्ब हो रही है वर्क डन सिस्टम पे हो रहा है, जैसा हमने कहा डेल्टा यू तो हो जाएगा इसके अंदर जीरो, डेल्टा यू जो है वो जीरो हो जाएगा। तो क्यों? क्योंकि ये स्टेट फंक्शन है। लेकिन ऐसे में Q है वो W के इक्वल हो जाएगा, Q equals to W। क्यों? क्योंकि डेल्टा U तो जीरो है, डेल्टा U zero है तो Q and W equal हो जाएंगे। ये इस तरह से साइक्लिक प्रोसेस के अंदर।
इसके बाद हमने ये कह रखा है कि if two states first and second, जैसे हमने कहा अब साइक्लिक प्रोसेस की बात नहीं कर रहे, अब हम इसके अंदर आ जाते हैं नॉन साइक्लिक के अंदर। दो कंडीशन दे रखे हैं, दो स्टेट दे रखी हैं, first and second are connected by n path involving Q I, मतलब आई यानी initial, and W I, W work done initial. और जो हीट है, ये हीट एंड वर्क जो है वो फॉर्मूला कैसे बनेगा इसका, तो डेल्टा यू हमने कहा ये एन स्टेप में हो रही हैं, और ये इस बार इरिवर्सिबल वाले हैं, एन स्टेप में हो रही हैं। तो ऐसे में हम देखें जो फर्स्ट स्टेप थी Q1 plus W1, ये इक्वल होगी Q2 W2 के, ये इक्वल होगी Q3 W3 के, और ये इक्वल होगा Qn plus Wn के। यानी कि जो डेल्टा U है ये Q plus W जो है वो इक्वल चलेगा सबके लिए। अगर n step हो रहे हैं तो हर एक स्टेप में इक्वल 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 चलता रहेगा Q plus W की वैल्यू। अगर कहीं पर Q ज्यादा है तो W कम हो जाएगा, W ज्यादा है तो Q कम हो जाएगा, ठीक है ना। यहां Q क्या है आप जानते हैं, हीट, और W है work done. Q and W are path dependent quantities, इसीलिए तो हमने कहा अगर n path हो रहे हैं तो यहां पर n इनका डिफरेंट डिफरेंट आ जाएगा। इनडिफाइनाइट क्वांटिटीज हैं ये, ठीक है ना, path dependent, but there sum a definite quantity. Definite का मतलब ये जैसे ये जो वैल्यूज हैं अलग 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 चल रही हैं, तो ये तो क्या है पाथ डिपेंडेंट, लेकिन जब इन सबका टोटल आ जाता है यानी delta U Q plus W, अब देखो Q path function, W path function, और इन दोनों का सम स्टेट फंक्शन, ठीक है ना। तो दोनों अगर अलग अलग चल रहे थे तो पाथ फंक्शन, और एक साथ कनेक्ट हो गए तो वो हो गया स्टेट फंक्शन। इसके बाद एंथैल्पी, एंथैल्पी जो है किसे कहेंगे हम एंथैल्पी? एंथैल्पी हीट का ही एक टाइप है, a state function defined by first law. तो फर्स्ट लॉ में थोड़ा सा हम चेंज अगर करें तो H जो एंथैल्पी है internal energy plus PV, internal energy plus PV, इसको ही हम बोल देते हैं एंथैल्पी। ये फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics से आ रहा है। इसके बाद इसमें कहा गया कि एंथैल्पी is, अब एंथैल्पी क्या है? Pressure volume energy, pressure PV, pressure volume PV and internal energy of system. तो पीवी जो है ये तो है प्रेशर वॉल्यूम और यू है जो है वो internal energy. Enthalpy is also called heat constant, heat content of system. तो सिस्टम का हीट कंटेंट जो होता है इसी को हम एंथैल्पी बोल देते हैं। एंथैल्पी मतलब हीट ही है, अब इसके बाद हमने कहा गया है कि अगर हम कहें heat absorbed at constant volume, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है और प्रेशर भी कांस्टेंट, P और V दोनों कांस्टेंट हैं, तो ऐसे में जो Q होता है, जो हीट होती है कांस्टेंट वॉल्यूम पर, वो होती है डेल्टा U के इक्वल, यानी चेंज इन इंटरनल एनर्जी के इक्वल। तो यहां पर heat absorbed by a system in isochoric process, isochoric जिसमें वॉल्यूम सेम रहता है, is equals to delta P equals change in internal energy of system, change in internal energy. तो आइसोकोरिक मतलब जिसमें वॉल्यूम सेम रहता है उसमें ये जो हीट है वो डेल्टा यू के इक्वल है। लेकिन अगर प्रेशर कांस्टेंट कर दे तो कांस्टेंट प्रेशर पर क्या होगा, डेल्टा ए सॉरी क्यूपी, क्यूपी यानी हीट एट कांस्टेंट प्रेशर, ये हो जाएगा डेल्टा एच। और कांस्टेंट प्रेशर को हम क्या बोलते हैं, आइसोबारिक प्रोसेस। तो आइसोकोरिक प्रोसेस में Q U Q V equals to delta U और आइसोबारिक प्रोसेस में Q P equals to delta H, ठीक है ना। अब एक काम करते हैं, दोनों को कनेक्ट करते हैं। अब हम दोनों को कनेक्ट कनेक्ट करते हैं एक जनरल प्रोसेस के लिए। जनरल प्रोसेस में हमने कहा delta H equals to delta U plus P two V two minus P one V one, या ये कह सकते हैं delta H equals to delta U plus P delta V, ठीक है ना। अगर आइसोबारिक प्रोसेस है तो P कांस्टेंट रहेगा, अगर आइसोकोरिक प्रोसेस है तो डेल्टा P चेंज होगा, यानी प्रेशर चेंज होगा, वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा। दोनों के लिए ये अलग अलग फॉर्मूला बन जाएगा, आइसोबारिक के लिए अलग और आइसोकोरिक, डिपेंड करता है कांस्टेंट क्या है इसमें। जो कांस्टेंट होगा वो तो फिक्स हो जाएगा और जो वेरिएबल होगा उसको डेल्टा में शो कर देंगे। और अगर डिफरेंशियल चेंज देखें, यानी कभी कोई चेंज हो रहा है, कभी कोई चेंज हो रहा है, कभी प्रेशर चेंज, वॉल्यूम चेंज, ऐसे में delta H equals to D H equals to D U plus P D U D V plus P D P, ये डिफरेंशियल चेंजेस का फॉर्मूला है, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट देखें आइडियल गैस प्रोसेस। <clears throat> अगर हम यही सारे प्रोसेस आइडियल कंडीशन में देखें, आइडियल गैस के लिए देखें, तो यहां पर हम देख रहे हैं, अब ये एक टेबल आएगी जो इस चैप्टर के बिल्कुल एंड में देखेंगे। ये जो चैप, एक चैप्टर के बिल्कुल एंड में एक टेबल आएगी, उस टेबल को हम लास्ट में स्टडी करेंगे। इसके बाद है enthalpy of phase transition. Enthalpy of phase transition, phase transition कैसे? जैसे सॉलिड से लिक्विड में, लिक्विड से गैस में जो फेज ट्रांजिशन होता है, वहां पर हम क्या देख रहे हैं, जैसे कुछ एंथैल्पीज हैं, जैसे डेल्टा एच वेपोराइजेशन। वेपोराइजेशन में क्या होता है, लिक्विड जो होता है वो गैस में कन्वर्ट होता है, तो यहां पर हीट एब्जॉर्ब, क्योंकि लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो हीट को एब्जॉर्ब होना पड़ेगा।
Delta heat absorbed at constant temperature and pressure to convert one mole liquid into its vapour. तो इसको हम बोलते हैं molar enthalpy of vaporisation. Molar enthalpy यानी वन मोल के लिए, तो वन मोल लिक्विड को सेम टेम्परेचर पर, सेम टेम्परेचर यानी जैसे मान लो 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है, तो उसी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर वन मोल लिक्विड को वन मोल गैस में कन्वर्ट करने के लिए जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वेपर को कन्वर्ट करने के लिए, उसी को हम बोल देते हैं molar enthalpy of vaporisation. Next है डेल्टा एच फ्यूजन। और फ्यूजन में क्या होगा? फ्यूजन में होगा, यहां भी एनर्जी एब्जॉर्ब होगी क्योंकि यह भी एंडोथर्मिक प्रोसेस है। Heat absorbed at constant temperature and pressure to convert one mole solid into liquid. अब हमें सॉलिड को लिक्विड में, जहां मेल्टिंग की बात आती है तो वन मोल की बात चले तो मोलर एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन। इसके बाद सब्लिमेशन। सब्लिमेशन में हम क्या करते हैं, हम सॉलिड को डायरेक्ट ही वेपर में कन्वर्ट करते हैं। तो यहां पर डेल्टा एच सब्लिमेशन क्या होगा, हीट एब्जॉर्ब्ड, क्योंकि ये भी एंडोथर्मिक प्रोसेस है, heat absorbed at constant temperature and pressure to convert one mole of solid into its vapour. Solid को वेपर में कन्वर्ट करने के लिए वन मोल के लिए मोलर एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। ठीक है, अब यहां पर हमने कहा गया है जो फेज ट्रांजिशन जो है वो आइसोबारिक एंड आइसोकोरिक प्रोसेस है, क्योंकि आइसोबारिक यानी कि pressure constant, isochoric volume constant, तो सॉरी आइसोथर्मल, आइसोथर्मल यानी टेम्परेचर कांस्टेंट, क्योंकि हमने उसी सेम टेम्परेचर पे ही फेज ट्रांजिशन करना होता है कांस्टेंट प्रेशर पर। तो इसके लिए जो फॉर्मूला बनेगा वो क्या बनेगा, delta H equals to delta U. Delta U यानी चेंज इन, ये डी यू नहीं है, डेल्टा यू है, P V final minus E initial, V initial यानी वॉल्यूम चेंज होगा, क्योंकि वॉल्यूम हम जानते हैं सॉलिड लिक्विड गैस, सबसे कम वॉल्यूम सॉलिड का होता है, देन लिक्विड देन वेपर, तो वॉल्यूम तो डिफरेंट होगा, यानी ये आइसोकोरिक प्रोसेस नहीं होंगे, आइसोबारिक और आइसोथर्मल प्रोसेस होंगे, और ये एक फॉर्मूला इसमें हमें मिल जाएगा। अब अगर डेल्टा एच और डेल्टा यू में हम फेज ट्रांजिशन के लिए रिलेशन देखें तो क्या बनेगा? अगर हम वेपोराइजेशन की बात करते हैं तो delta H vaporisation, delta U vaporisation यानी enthalpy of vaporisation equals to change in internal energy of vaporisation plus R T. R T, R क्या है? गैस कांस्टेंट, और टी है टेम्परेचर। सब्लिमेशन के लिए अगर हम देखें तो सब्लिमेशन के लिए भी same formula, delta H sublimation, delta U sublimation plus R T.
नेक्स्ट है फ्यूजन। फ्यूजन के लिए अगर हम देखें तो यहां पर आरटी नहीं आएगा क्योंकि गैस के लिए होता है। आरटी तो गैस कांस्टेंट है, आर गैस कांस्टेंट, यहां गैस की कोई बात नहीं चल रही तो यहां आर की वैल्यू नहीं लेंगे, direct delta H is equals to delta U fusion. ये था फेज चेंज। अब हम फेज चेंज को अगर एक ग्राफ से देखना चाहें, एक ग्राफ से, तो कैसे देखेंगे? ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ है हमारा हीट और टेम्परेचर में। जैसे जैसे हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे सॉलिड से ये कन्वर्ट होगा लिक्विड में। एक कुछ टेम्परेचर के लिए, एक फिक्स टेम्परेचर पर ये सेम चलेगा, ठीक है ना। जैसे 100 डिग्री 0 डिग्री सेंटीग्रेड की बात चल रही है यहाँ पर, तो जीरो पर जैसे वाटर की बात चल रही है तो आइस था, आइस को वाटर में कन्वर्ट करने के लिए आइस को हम हीट करते गए करते गए। 100 डिग्री 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर आइस और लिक्विड दोनों प्रेजेंट होंगे, दोनों प्रेजेंट होंगे। उसके बाद जैसे ही टेम्परेचर जीरो से आगे बढ़ेगा फिर वो जो है लिक्विड जो होगा वो हीट होना शुरू होगा, और हीट होते होते 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर लिक्विड जो है वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा होगा 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर, यानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही वो लिक्विड में भी होगा और वेपर में भी। इस तरह से जैसे ही 100 क्रॉस होगा वो गैस में कन्वर्ट होना या वेपर में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। इस दौरान जितनी एनर्जी जो है यहां पर, जितनी जो एंथैल्पी है, जो सेम टेम्परेचर टेम्परेचर फिक्स करते हुए, यानी आइसोथर्मल प्रोसेस है, ये जो जितनी दूर में ये फेज सेम चली है, इसमें जो एनर्जी रिलीज हुई है ओवरऑल, इसको हम कहेंगे डेल्टा एच फ्यूजन, जो सॉरी जो यूज हुई है, जो यूज हुई है delta H fusion, delta H vaporization. तो इस ग्राफ से हम इस तरह से समझ सकते हैं ये आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग। इसके बाद देखें एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन। अगर कोई रिएक्शन हो रही है और उसमें हमें एंथैल्पी बतानी है तो उसके लिए हम क्या बताएंगे? तो जैसे यहां पर enthalpy of reaction is heat exchange at constant pressure and temperature to convert the stoichiometric amount of reactant into product with specific physical state according to balanced chemical reaction at constant temperature and pressure. इसका मतलब यह है कि अगर हम कोई रिएक्शन को बैलेंस करके रखें, कौन रिएक्शन कौन बैलेंस है, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट यहां पर जैसे A small A small B small C, तो जो इनकी हीट होगी वो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के अकॉर्डिंग होगी।
जैसे डेल्टा जो रिएक्शन की एंथैल्पी है प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट होगी, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। तो प्रोडक्ट जैसे यहां पर सी और डी हैं तो इनके जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट हैं वो इनकी इंडिविजुअल एंथैल्पी से मल्टीप्लाई होंगे और ओवरऑल जो आंसर आएगा वो आएगा delta H of reaction, enthalpy of reaction, product minus reactant with using stoichiometric coefficients. इसके बाद हम देख रहे हैं relationship between delta H, delta H R and delta U, यानी रिएक्शन के लिए एंथैल्पी में चेंज और इंटरनल एनर्जी में चेंज, इनका हम देख रहे हैं रिलेशन। तो ये जो रिलेशन है आइडियल गैस के लिए तो ये रिलेशन होगा delta H equals to delta U plus delta N G R T. Delta N G क्या है? Difference in mole of gases, gaseous mole, gaseous mole product minus reactant. और अगर हम देखें नॉन आइडियल कंडीशन है तो उसमें हम delta H equals to delta U plus P V final dot V initial minus, ये यहां माइनस आएगा, V final minus V initial. ये फॉर्मूला वही हमने जो पहले देखा था नॉन आइडियल के लिए। आइडियल गैसेज में बस ये हो जाएगा कि गैसियस मोल्स आ जाएंगे तो डेल्टा एन जी आर टी हम लगा देंगे। इसके बाद में stoichiometric coefficient of solid and liquid is not considered in calculation of delta delta N G. जैसे हमने कहा डेल्टा एन जी ये तो गैसेस के लिए है, हम जो भी सॉलिड और लिक्विड के लिए जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट हैं उनको हम फाइनल मोल इनिशियल मोल में काउंट नहीं करेंगे। इसके बाद में स्टैंडर्ड स्टेट्स फॉर, अब कुछ स्टैंडर्ड हमने स्टेट लिए हैं जैसे आइडियल गैस। आइडियल गैस की बात करते हैं तो वन, जो अगर प्रेशर की बात करें तो वन बार प्रेशर और टेम्परेचर कोई भी ले सकते हैं। आइडियल गैस में टेम्परेचर कोई भी ले सकते हैं, लेकिन प्रेशर जो होता है वो वन बार लेते हैं। सॉलिड या लिक्विड के लिए प्रेशर तो वन बार ही लेंगे और टेम्परेचर भी कोई भी ले सकते हैं। सॉल्यूट, सॉल्यूट में जो हम लेते हैं molar concentration of one mole per litre at P equals to one bar, यानी कि जो सॉल्यूट होता है या जो सॉल्यूट हम सॉल्यूशन बनाते हैं, सॉल्यूशन में सॉल्यूट मिलाएंगे तो वो जो कंसंट्रेशन बनेगी सॉल्यूट की, वो कंसंट्रेशन हम वन मोल पर लीटर लेंगे स्टैंडर्ड। ये बात स्टैंडर्ड स्टेट्स की चल रही है, स्टैंडर्ड की। और प्रेशर हम वन बार, यानी हम इन सब में क्या देख रहे हैं, हम इन सब में ये देख रहे हैं कि प्रेशर तो आपको वन बार ही लेके चलना है, आप टेम्परेचर चेंज कर सकते हो, कंसंट्रेशन आपको one mole per litre as a standard लेनी है।
Delta H, delta U are changes in thermodynamic function of a state under standard conditions. तो स्टैंडर्ड कंडीशन में डेल्टा एच और डेल्टा यू जो है वो थर्मोडायनेमिक फंक्शन है, ये चेंज होते रहेंगे। तो ये था फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics. इसकी एक टेबल हम चैप्टर के लास्ट में अगेन वापस देखेंगे सेकंड लॉ के बाद में, एक जो आइडियल गैस की है। इसके बाद अब हम आते हैं सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics में। हाँ, चलिए अब देखते हैं सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics. तो जैसे फर्स्ट लॉ में हमने एंथैल्पी और change in internal energy and work done की बात की थी, हम सेकंड लॉ में स्पॉन्टेनियस प्रोसेस की बात करेंगे। स्पॉन्टेनियस यानी अपने आप कोई प्रोसेस हो जाए, तो इन कैसे होगा, कौन सी कंडीशन में होगा, हम इन सब की बात करेंगे यहां पर द सेकंड लॉ में। तो सबसे पहले स्पॉन्टेनियस प्रोसेस क्या होते हैं? A process which take place on its own without any external help, बिना कोई एक्सटर्नल प्रेशर के हेल्प के अगर कोई प्रोसेस अपने आप हो जाता है तो इसको हम बोलते हैं स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। एक अगर सिंपल सा एग्जांपल हम देखें, जैसे वाटर फ्लो होता है रिवर में, जो वाटर फ्लो होता है, जो रिवर का वाटर फ्लो होता है वो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। Spontaneous process, spontaneous process irreversible process, natural process. जो नेचुरल प्रोसेस होते हैं वो स्पॉन्टेनियस होते हैं, इरिवर्सिबल होते हैं। आप देख सकते हैं जब अगर कोई रिवर अगर फ्लो कर रही है तो ऐसा नहीं है कि आज वो इस साइड में जा रहे हैं तो कल वो इस साइड में जाएंगे। इरिवर्सिबल प्रोसेस है, नेचुरल प्रोसेस। जो नेचुरल प्रोसेस जो भी होते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं, जो भी नेचुरल प्रोसेस हैं। इसके बाद जो सेकंड लॉ है ये क्या कह, कहता है second law, during a spontaneous process delta S universe is positive greater than zero. तो डेल्टा एस का मतलब यहां है एंट्रोपी चेंज, एस यानी एंट्रोपी, डेल्टा एस यानी चेंज इन एंट्रोपी, और ये ग्रेटर देन जीरो होगी। Delta S system plus delta S surrounding, ये दोनों मिलाकर क्या होते हैं, डेल्टा एस यूनिवर्स। भाई यूनिवर्स में दोनों इंक्लूड हो गए, सिस्टम प्लस सराउंडिंग। ये मोर देन जीरो होना चाहिए, यानी पॉजिटिव होना चाहिए। अब ये एस क्या है, जो एंट्रोपी होती है ये होती है रेंडमनेस, रेंडमनेस या ये कहें ये रेंडमनेस का मतलब होता है अरेंजमेंट जो होता है, डिसअरेंजमेंट होना एक तरह से, ठीक है ना। जैसे अगर हम लिक्विड की बात करते हैं तो लिक्विड में, या सॉलिड की बात करते हैं तो सॉलिड में मॉलिक्यूल्स पास पास में क्लोज पैक्ड रहते हैं, क्लोज्ड पैक्ड रहेंगे यानी वहां पर जो है रेंडमनेस कम है। लिक्विड में कन्वर्ट होते हैं वो थोड़ा दूर दूर होंगे, रेंडमली मूव करेंगे, रेंडमनेस इंक्रीज यानी एंट्रोपी इंक्रीज। और जैसे लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट होंगे और दूर दूर हो जाएंगे, रेंडमनेस और ज्यादा इंक्रीज, तो वो हो जाएगा यहां पर ये एस, तो एंट्रोपी जो होता है ये इस तरह से। इसके बाद है S is a state function, यानी जो एंट्रोपी है ये एक स्टेट फंक्शन है। S is measure of disorder of a system. तो हम कह रहे थे एस क्या है, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस, डिसऑर्डरनेस कह सकते हैं हम, रैंडमनेस या डिसऑर्डरनेस। जितना डिसऑर्डरनेस ज्यादा होगी एस उतना ही ज्यादा। इसके बाद change in entropy of system. अब अगर सिस्टम में चेंज, अगर एंट्रोपी की बात करते हैं तो उसके फॉर्मूले कुछ हमने अप्लाई किए हैं, जैसे डेल्टा एस सिस्टम जो है ये DS system D Q reversible, reversible process में जो हीट चेंज होता है upon temperature. Entropy change for ideal gas process, अगर आइडियल गैस है तो ये फॉर्मूला इस तरह से चेंज हो जाएगा, delta S N C V log T two upon T one plus log R N R log V two upon V one. N क्या है यहां पर, नंबर ऑफ मोल्स। तो ये आइडियल गैस प्रोसेस के लिए इस तरह से ये फॉर्मूला लग जाएगा। Entropy change for system in phase transition, जिस फेज ट्रांजिशन की हम बात कर रहे थे फर्स्ट लॉ में, उसी की अगर बात करें, वही तीनों फेज वेपर, फ्यूजन और सब्लिमेशन, इन सब में जो हीट है delta H vaporisation upon TB, TB यानी कि जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, delta H fusion upon TF यानी फ्यूजन टेम्परेचर, और delta H sublimation upon T sublimation यानी सब्लिमेशन टेम्परेचर। ये फॉर्मूले हमें एज it use करने हैं। ये फॉर्मूला थोड़ा अलग से ध्यान रखना क्योंकि बड़ा फॉर्मूला है। इसके बाद entropy change of system for a chemical reaction. अब रिएक्शन की बात करते हैं। जैसे हमने डेल्टा एच ऑफ रिएक्शन में कहा था प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, और उसमें हमने हीट देखी थी, ऐसे डेल्टा एस भी क्या होगा, entropy of entropy of product minus entropy of reactant with coefficient, with thermo, ये कहें हम स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर देंगे साथ में। तो ये है एक रिएक्शन के लिए, और ये जितने भी एंट्रोपी हैं वो मोलर एब्सोल्यूट एंट्रोपी हैं। मोलर एब्सोल्यूट एंट्रोपी यानी कि जो वन मोल के लिए मेजर की गई हो। इसके बाद एंट्रोपी चेंज इन सराउंडिंग, अगर हम सराउंडिंग की बात करते हैं तो सराउंडिंग में भी वही लग जाएगा, बस यहां पर जैसे आइडियल गैस के लिए है तो delta S surrounding equals to Q actual upon T, जो हीट है एक्चुअल हीट जो है अपॉन टेम्परेचर। सराउंडिंग में अगर हम बात करते हैं फेज ट्रांजिशन में तो delta H upon T, chemical reaction में delta H reaction upon T, minus का सिंबल इन सब में रहेगा यहां पर डेल्टा एस के लिए। तो ये है सराउंडिंग की बात कर रहे हैं हम। अब रिवर्सिबल प्रोसेस अगर हो रहा है तो रिवर्सिबल प्रोसेस में जो delta S surrounding plus delta S system, surrounding प्लस सिस्टम जो होता है इसका सम जो होता है वो जीरो होता है। इसका मतलब रिवर्सिबल में सिस्टम टोटल जीरो का मतलब क्या हो गया कि रिवर्सिबल प्रोसेस में जितना चेंज सराउंडिंग में होगा उतना ही चेंज किसमें होगा, सिस्टम में, जिससे दोनों फिक्स बने रहें। और इरिवर्सिबल प्रोसेस में क्या होगा, दोनों का जो सम होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा, यानी पॉजिटिव होगा दोनों का सम, तो टोटल जो होगा वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। अगर नेचुरल, अगर वो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है तो उसका ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो होगा। इसके बाद prediction of sign of delta, ये डी डेल्टा है, डेल्टा आर मतलब रिएक्शन के लिए, एस फ्रॉम इंस्पेक्शन। तो अगर हम प्रिडिक्शन करते हैं कुछ इसके अकॉर्डिंग, जैसे अगर हम कहें delta N G greater than zero है, डेल्टा एन जी यानी कि प्रोडक्ट के मोल ज्यादा हैं रिएक्टेंट के मोल्स हैं, और अगर मोल ज्यादा हैं तो मॉलिक्यूल्स भी ज्यादा होंगे, मॉलिक्यूल्स ज्यादा हैं तो डिसऑर्डर भी ज्यादा होगा, अगर डिसऑर्डरनेस ज्यादा है तो डेल्टा एस भी ज्यादा होगा। तो जहाँ मोल ज्यादा होंगे वहाँ डेल्टा एस जो होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा। जैसे सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, सॉलिड से लिक्विड में रैंडमनेस इंक्रीज हो जाएगी, लिक्विड से गैस में भी रैंडमनेस, तो यहाँ जो डेल्टा एस है वो ग्रेटर देन जीरो होगा। साइक्लिक प्रोसेस की अगर बात करते हैं, साइक्लाइजेशन टेक, अगर साइक्लिक प्रोसेस हो रहा है तो ऐसे में delta S less than zero होगा। साइक्लिक प्रोसेस में डेल्टा एस जो होगा, चेंज इन एंट्रोपी, ये लेस देन जीरो होगा, यानी नेगेटिव में होगा। इसके बाद गिब्स फंक्शन, गिब्स ने एक फंक्शन दिया, इस ये सेकंड लॉ का मेन पार्ट है, ये होगा G equals to H dot T S, ठीक है ना। H यहां पर ये जो डॉट नहीं है ये माइनस है, डॉट नहीं है सॉरी ये माइनस है, G equals to H minus T S। और जो क्वेश्चन में हमें काम में लेना होता है, यूज करना है, वो ये है delta G equals to delta H minus T delta S। Delta G क्या है, Gibbs free, change in Gibbs free energy. Delta H क्या है यहां पर, ये है चेंज इन एंथैल्पी, और minus T temperature, delta S change in entropy. तो ये जो फॉर्मूला हम काम में लेते हैं अगर आइसोबारिक प्रोसेस के लिए, तो ये फॉर्मूला हम इस तरह से यूज कर लेंगे। इसके बाद अगर डेल्टा जी जो है टोटल टेम्परेचर या प्रेशर पर अगर यहां पर लेस देन जीरो आता है तो ये जो होगा यानी नेगेटिव आता है, नेगेटिव आता है तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। यानी अगर इस फॉर्मूले से आपको ये प्रिडिक्शन करना है कि कोई रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी या नॉन स्पॉन्टेनियस, तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि जो डेल्टा जी है, गिब्स फ्री एनर्जी में चेंज है, वो नेगेटिव आना चाहिए, लेस देन जीरो आना चाहिए। उसके लिए आपको डेल्टा एच और टी डेल्टा एस इसमें चेंजेस देखने पड़ेंगे। देखें जैसे, जैसे फेज ट्रांजिशन की बात करते हैं हम, फेज ट्रांजिशन में डेल्टा जी की बात कर रहे हैं, तो फेज ट्रांजिशन में अगर हम कहें रिवर्सिबल ट्रांजिशन हो रहा है, रिवर्सिबल, तो ऐसे में डेल्टा जी जीरो हो जाएगा। रिवर्सिबल में जो गिब्स फ्री एनर्जी में चेंज है वो जीरो होता है, और ऐसे और इरिवर्सिबल कंडीशन में वो कुछ ना कुछ होगा। अब वो क्या होगा, वो होगा डेल्टा जी, प्रेशर और टेम्परेचर की बात करते हैं तो delta H pressure temperature minus T delta S pressure और टेम्परेचर। अब प्रेशर और टेम्परेचर का मतलब डिपेंड करता है कि हमने कांस्टेंट प्रेशर ले रखा है कि कांस्टेंट टेम्परेचर, जो भी ले रखा हो उसी के अकॉर्डिंग जो वेरिएबल होगा उसको हम ले लेंगे, ठीक है ना, जो भी इसमें वेरिएबल अपने को मिलेगा एक फिक्स टेम्परेचर एंड प्रेशर पर। इसके बाद change in delta G for chemical reactions. अब रिएक्शन, जब भी रिएक्शन की बात चलती है प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, तो डेल्टा जी जो है प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, ये डॉट की जगह हम माइनस सिंबल मान, माइनस मानेंगे तो माइनस है ये। डेल्टा रिएक्शन के लिए delta H minus T delta S, जहां जहां डॉट है वहां वहां आप माइनस कंसीडर करें इसके अंदर। और ऐसे ही डेल्टा एच जी जो है, जी नोट के अगर रेस्पेक्ट में देखें, जी नोट क्या है, standard Gibbs free energy, standard, तो डेल्टा आर जो है रिएक्शन के लिए, रिएक्शन के लिए Gibbs free energy equals to standard Gibbs free energy plus R T L N Q, R gas constant, T एक फिक्स टेम्परेचर और लॉग क्यू ई की पावर में जो आएगा। क्यू क्या है यहां पर, यह है रिएक्शन कोशेंट, और अगर यही इक्विलिब्रियम की बात करें तो क्यू जो है वो के बन जाएगा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। जैसे केमिकल इक्विलिब्रियम की बात आ गई तो केमिकल इक्विलिब्रियम की हम बात करते हैं तो केमिकल इक्विलिब्रियम में क्या होता है, डेल्टा जी जो होता है वो जीरो हो जाता है, ठीक है ना। जैसे रिवर, क्योंकि इक्विलिब्रियम रिवर्सिबल रिएक्शन में आएगा तो यहां पर इक्विलिब्रियम जो है, इक्विलिब्रियम पर डेल्टा जी जो है वो जीरो हो जाता है, डेल्टा जी जीरो, यानी जो डेल्टा नोट होता है, डेल्टा नोट जैसे हम पीछे वापस देखें यहां पर, ये अगर डेल्टा जी जीरो हो गया तो डेल्टा नोट जो हो गया वो जो डायरेक्शन है उसकी चेंज होकर डेल्टा जी नोट क्या हो जाएगा, minus R T L N K equilibrium minus, ये डॉट जो है अगेन माइनस देखें, minus R T L N K, K यहां पर क्या है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। तो अगर हम कहें, क्या कहें इक्विलिब्रियम पर, तो at equilibrium the system Gibbs function is minimum value. तो इक्विलिब्रियम पर जो डेल्टा जी आएगा, गिब्स फंक्शन आएगा, वो मिनिमम वैल्यू पर आएगा, मिनिमम वैल्यू पर। इसके बाद अगर हम डेल्टा जी और डेल्टा जी नोट यानी स्टैंडर्ड और रिएक्शन वाला डेल्टा जी, इनमें अगर रिलेशन देखें या डिफरेंस देखें तो क्या मिलेगा, डेल्टा जी तो है change in Gibbs function when all the reactant and product have arbitrary activities. Arbitrary activities यानी कोई भी उसमें एक्टिविटी हो रही हो, स्टैंडर्ड हमने कंडीशन नहीं ले रखी हो। लेकिन delta G naught, G naught मतलब आइडियल कंडीशन पर, तो ये स्टैंडर्ड जो होता है, स्टैंडर्ड में all the reactant and product are at unit activities. Unit का मतलब one mole reactant one mole product से, मतलब जो स्टैंडर्ड कंडीशन है वो अगर फॉलो हो रही है वन मोलरिटी वाली, तो ये हो जाएगा डेल्टा जी नोट। और अगर किसी भी और अमाउंट में हो रहा है, नॉर्मल प्रोसेस हो रही है, delta G. All gases at one bar pressure, ये स्टैंडर्ड कंडीशन है, वन बार प्रेशर होना चाहिए। और सॉल्यूट जो होते हैं उनकी जो मोलर कंसंट्रेशन है वन मोल होनी चाहिए। तो अगर इन कंडीशन में है तो डेल्टा जी नोट कहेंगे, बाकी कोई भी कंडीशन में है डेल्टा जी कहेंगे। इसके बाद में factors on which delta G naught depend, ये जो standard Gibbs free energy changes है ये किस पर डिपेंड करेगा, तो ये करेगा stoichiometric coefficient of balanced chemical reaction. तो जो बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन है वो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पे डिपेंड करेगा, जैसे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट भी उस पर करता है, जैसा हमने इक्विलिब्रियम में देखा। टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा, टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा यहां पर, और किस पे डिपेंड करेगा, और इसमें बता रखा है, अब ये तो डिपेंडेंट, अब इंडिपेंडेंट किस पे रहेगा, तो यहां हमने कहा है delta G naught is independent of actual pressure और कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट, ठीक है ना। तो जो actual actual pressure and concentration है उससे इंडिपेंडेंट रहेगा। क्यों? क्योंकि डेल्टा जी नोट तो एक वन मोलिक्यूल वन मोल के लिए होता है। अगर हमने कहा स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो है, हमने स्टैंडर्ड कंडीशन ले ली, तो स्टैंडर्ड कंडीशन में तो वन मोल की यूनिट ले लेंगे, तो डेल्टा जी नोट इस पे डिपेंड नहीं करेगा कि आपने <clears throat> कंसंट्रेशन कितनी ली है, टू एम थ्री एम कितना लिया है, क्योंकि ये तो वन एम के लिए होता है, ये तो वन एम के लिए होता है जो फिक्स होता है। इसके बाद Gibbs function and non PV work, तो यहां पर देखें डेल्टा जी जो होता है ये मैक्सिमम वर्क डन होता है। एक तरह से डेल्टा जी नोट को हम दूसरे तरीके से मैक्सिमम वर्क डन की फॉर्म में भी काउंट कर सकते हैं, मैक्सिमम वर्क डन। तो देखें decrease in Gibbs function at constant temperature and pressure is equals to maximum non PV work obtain from system reversibly. यानी non PV work, PV work यानी सिंपल प्रेशर वॉल्यूम वाला। तो अगर मैक्सिमम अपने को देखना है तो वही होता है गिब्स फंक्शन के अंदर। ये जो गिब्स फंक्शन है ये मैक्सिमम को शो कर रहा है। जैसे यहां पर हम देखें डेल्टा जी रिएक्शन के लिए जो है minus delta G reaction, delta H plus T delta S. हमने क्या किया, इधर माइनस कर दिया, वैसे तो इधर माइनस आता है लेकिन हमने माइनस को उधर कॉमन लेके और फॉर्मूला इस तरह से बना दिया। तो डिक्रीज इन गिब्स फंक्शन किसके इक्वल होगा, गिब्स फंक्शन में decrement heat given out to surrounding plus T delta S. तो ये एक फॉर्मूला है, अगर आपको मैक्सिमम जो वर्क डन निकालना है तो मैक्सिमम वर्क डन का फॉर्मूला या तो डायरेक्टली डेल्टा जी दे रखा हो या फिर इस फॉर्मूले से हम ये बता सकते हैं। तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं जो गिब्स फंक्शन है वो क्या है, मैक्सिमम वर्क डन है। तो चाहे आप गिब्स फंक्शन, गिब्स फंक्शन को किसी फॉर्मूले से निकाल लें या फिर इस फॉर्मूले से निकाल लें, तो यहां से हमें मैक्सिमम वर्क डन आ जाएगा। इसके बाद जिस टेबल की हम बात कर रहे थे फर्स्ट लॉ में कि एक टेबल आएगी जो चैप्टर के लास्ट में हम देखेंगे, वो चैप्टर, वो टेबल हम वापस देख रहे हैं, आइडियल गैस प्रोसेस के लिए है ये, आइडियल गैस प्रोसेस के लिए। इसमें हमने कुछ सिंबल यूज किए, V2 final volume, V1 initial volume, P2 final pressure और P1, P1 final, P2 final pressure and P1 initial pressure. देखें इसके अंदर सबसे पहले हम प्रोसेस देख रहे हैं reversible isothermal process. Reversible isothermal process, इसके लिए जो वर्क डन होगा, अगर आपको वॉल्यूम की फॉर्म में निकालना है तो minus NRT log V2 upon V1, V2 upon V1। और अगर यही फॉर्मूला हमें प्रेशर के रेस्पेक्ट में निकालना है तो सेम बस V2 upon V1 की जगह P1 upon P2 हो जाएगा।
अगर यही हीट के लिए फॉर्मूला देखें तो हीट के लिए सेम फॉर्मूला, सेम फॉर्मूला बस पॉजिटिव में हो जाएगा। जो वर्क डन नेगेटिव आ रहा था हीट पॉजिटिव हो जाएगी, क्योंकि इस प्रो, इस प्रोसेस में क्या होता है, Q इक्वल्स टू W होता है, Q equals to minus W। तो इस तरह से डेल्टा U जीरो होता है, delta U zero, internal energy में चेंज जीरो, एंथैल्पी जीरो। और अगर PV ग्राफ बनाएं तो ये जो ग्राफ बनेगा V2 V1 minus V1 initial volume final volume P1 P2, तो हम देख रहे हैं जैसे जैसे वॉल्यूम इंक्रीज होता है प्रेशर डिक्रीज होता है, इस तरह से। तो ये तो हो गया हमारे लिए आई रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस। अगर यही इरिवर्सिबल होता तो उसके लिए हम यूज करते P external V2 minus V1, या V2 minus V1 की जगह हम क्या यूज कर सकते थे, V2 की जगह हम nRT अपॉन P2 या nRT अपॉन P1, ये हम यूज कर सकते हैं। कब, इरिवर्सिबल में। अगर Q की बात करते हैं तो Q हो जाएगा P external V2 minus V1, या क्योंकि हम जानते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए Q equals to minus W। Next again delta U zero, delta H zero और सेम वही ग्राफ, सेम वही ग्राफ, क्योंकि हमने इरिवर्सिबल प्रोसेस की अगर हम बात करते हैं ये इस तरह से। नेक्स्ट देखें आइसोबारिक, जैसे आइसोथर्मल में कांस्टेंट टेम्परेचर होता है, आइसोबारिक में कांस्टेंट प्रेशर पर होगा, और अगर प्रेशर कांस्टेंट है, P एक्सटर्नल जो है वो फिक्स हमने कर रखा है V2 minus V1, ये तो हो गया W, या माइनस डेल्टा NRT, ये भी हम यूज कर सकते हैं। अगर Q की बात करते हैं तो Q आएगा delta H equals to Q equals to delta H, क्योंकि कांस्टेंट प्रेशर पर हो रहा है तो कांस्टेंट प्रेशर पर डेल्टा H, और ये हो जाएगा NCPDT। CP क्या है यहां पर, specific heat at constant pressure, और N नंबर ऑफ मोल्स और dt टेम्परेचर में चेंज। और du की बात करते हैं तो वो हो जाएगा NCVDT, डेल्टा U हो जाएगा NCVDT और डेल्टा H हो जाएगा NCPDT। ये इस तरह से हम, तो ये work done, heat, delta U, delta H और ग्राफ जो होगा P और V में जो ग्राफ होगा वो हमें कुछ इस तरह का मिलेगा। ठीक है, आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक यानी जिसमें वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है, वॉल्यूम में चेंज ही नहीं हुआ, वर्क डन जीरो। और Q जो होगा यहां पर कांस्टेंट वॉल्यूम पर डेल्टा यू के इक्वल होगा। जैसे कांस्टेंट प्रेशर पर डेल्टा एच के इक्वल होता है, वैसे ही कांस्टेंट प्रेशर पर, सॉरी कांस्टेंट वॉल्यूम में डेल्टा यू के इक्वल्स, और वो N C V D T, N C V D T, और यहां पर डेल्टा यू जो होगा एन सी वी डी टी होगा, डेल्टा एच एनसीपीडीटी होगा, ठीक है ना। थोड़ा यहां पर आप करेक्शन कीजिए कि जो आइसोबारिक प्रोसेस है ये एनसीपीडीटी है, एनसीपीडीटी, वो आप इसको एडजस्ट कर लेना यहां एनसीपीडीटी। इसके बाद देखें नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट देखें इसमें तो यहां पर आ जाएगा ये जो है डेल्टा एच यानी एंथैल्पी चेंज, ये हो जाएगा एनसीपीडीटी। और ये जो इस बार ग्राफ आ रहा है, हमने इसमें देखा कांस्टेंट प्रेशर वॉल्यूम, तो वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, प्रेशर चेंज होगा। जैसे ऊपर वाले में, ऊपर वाले में प्रेशर कांस्टेंट था, वॉल्यूम चेंज हो रहा था। नेक्स्ट इसके बाद है reversible adiabatic process. Adiabatic, adiabatic जिसमें जिसमें हीट चेंज नहीं होता और रिवर्सिबल है, तो वर्क डन जो होगा N N C V into T two minus T one, N C V T two minus T one, या फिर P P two V two minus P one V one upon gamma minus one. Gamma ये एक डायएटॉमिक, मोनोएटॉमिक, ट्राइएटॉमिक सबके लिए फिक्स होता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होता है गामा। इसके बाद में Q इक्वल्स टू जीरो, जैसा हमने कहा था हीट चेंज नहीं होगा क्योंकि एडियाबैटिक प्रोसेस है। PV की पावर गामा ये कांस्टेंट रहेगा, TV की पावर गामा माइनस वन, ये ये जो गामा माइनस वन है ये V की पावर में रहेंगे, या T की पावर वन अपॉन T की power one minus gamma upon gamma, ये हो जाएगा कांस्टेंट किसके लिए, यहां पर एडियाबैटिक। ये फॉर्मूले आपको डायरेक्ट ये फिजिक्स में भी देखने को मिलेंगे आपको, सेम फॉर्मूले वही हैं जो फिजिक्स के एडियाबैटिक प्रोसेस में हम यूज करते हैं। Delta U change in internal energy N C V D T, delta H N C P D T, और ये है इस तरह का ग्राफ, एडियाबैटिक आइसोथर्म ग्राफ, ठीक है, ये इस तरह से ग्राफ स्लोप के साथ में आ जाएगा। नेक्स्ट देखें इरिवर्सिबल, ये तो था रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल में सिर्फ हम एक ही वैल्यू देखेंगे और वो है work done N C V T two minus T one या P two V two minus P one V one gamma minus one. और डायरेक्ट अगर ग्राफ पर आए तो ये जो ग्राफ होगा ये कुछ इस तरह का हमें ग्राफ देखने को मिल जाएगा। ग्राफ के ऊपर तो डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है कौन सा ग्राफ है ये।
और लास्ट है पॉलीट्रोपिक प्रोसेस। पॉलीट्रोपिक प्रोसेस, और पॉलीट्रोपिक प्रोसेस जो होता है इसमें जो फॉर्मूला हम यूज करेंगे P two V two minus P one V one upon N minus one, या P one, P two V two की जगह हम R T two minus T one भी लिख सकते हैं, वही गैस को, जो इक्वेशन है उसकी हेल्प से, ठीक है ना। पॉलीट्रोपिक बहुत सारे स्टेप में हो रहा हो। Q ये होगा T1 जो है CVDT या CVDT plus R upon one minus N D T. ये फॉर्मूले हैं डेल्टा U N CVDT और delta H N CPDT, और ये ग्राफ ये इस तरह से पॉलीट्रोपिक ग्राफ, यानी एक जो वर्क है वो डिफरेंट डिफरेंट पाथ से कंप्लीट हो रहा है। तो ये था thermodynamics, ये thermodynamics था। और नेक्स्ट जो चैप्टर आएगा उसमें हम Thermochemistry डिस्कस करेंगे। Thermochemistry और thermodynamics रिलेटेड चैप्टर है एक तरह से, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करते हैं चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं Thermochemistry वाले लेक्चर में।